असलाम वालेकूम वेलकुम टो मैं चैनल अमीदे सब लोग बहुत अच्छे से होगे बहुत मज़े में होगे और जहां पे भी होगे बहुत खुश होगे आज मैं आप लोगों को बताने वाली हूँ वजाइनल इंफेक्शन के बारे में बहुत ही सेंस्टिव टॉपिक है हमें नहीं बताया चाता है हम में अगर ये प्रॉब्लम हो भी अगर गर्ल्स को ये प्रॉब्लम हो भी तो वो बताते हुए हैजिटेट करती है इसलिए मैंने टॉपिक को चूस किया है कि आज मैं आप लोगों को बताओं कि वजानल इंफेक्शन क्यूं है इसके सिम्टम्स क्या है ये होता किस वजह से है और इसको आप लोग कैसे ठीक कर सकते हो बहुत बड़ा ही मसला नहीं है छोटा सा है और आजकल हर चार मैसे तीन औरतों में ये मसला होता है और इस मसले को खतम करना बहुत असान है बस आप लोगों को थोड़ से एतियात करनी है कुछ प्रॉपर डाइट लेनी है तो इस सारी चीज़े हम फर्दर डिसकस करने वाले हैं इस वीडियो को देखने से पहले इस चैनल को करना है और मेरी वीडियो करना है राइक विजाईनल इन्फेक्षिन बेसिकल इक ट्राइल इन्फेक्षिन है जब आपके जएनीटल पे बहुत ज़्यादकste उनकी quantity ज्यादा हो जाती है तो यह infection हो जाता है अब bacteria यहां पर बात हो रही है तो आपको मैं यह clear कर दूँ कि bacteria दो तड़ा के होते हैं एक bacteria की टाइबो है जो naturally आपकी body को protect कर रही होती है आपके अंडर लग एरिया को protect कर रही होती है तो जब आप लोग अपने अंडर लग एरिया को बहुत ज्यादा wash करते हो तो उससे जो आपको protect करने वाले bacteria होते हैं उनकी quantity कम हो जाती है और harmful bacteria की quantity ज्यादा हो जाती है तो जब harmful bacteria की quantity ज्यादा हो जाती है तो वो एक reason होती है vaginal infection की और vaginal infection के बारे में important बात यह कहूं कि यह transfer भी होता है अगर आप same toilet use करे हो या फिर अगर आपने कभी public toilet use किया है और उसमें किसी person को vaginal infection है तो आप में transfer हो सकता है इसलिए कुछ precautions भी मैं आपको बताऊंगी वो भी आपको ध्यान में रखनी है जब भी आप बाहर निकलो या घर में toilet use करो vaginal infection आजकल हर औरत में ही तकरीबन पाया जाता है और इस वजह से क्या होता है आपको periods के issues भी हो जाते है पीडर की issue में क्या बात आ जाते है spotting spotting स्टार्ट हो जाते है दूरिंग पीडर या फिर आफ्टर पीडर और अगर आप लोग को spotting है तो यह sign है कि आप लोग को vaginal infection है अगर आप लोग को spotting issue नहीं है लेकिन पीडर से related और कोई issue है तो उस पर भी मैंने proper video बनाई है उनकी remedies पर भी वीडियो बनाई है उसका link मैंने description box में दे दिया है आप लोगो जाके देख सकते हो मेरा काम भी है आप लोगों को aware करना आप लोगों को बताना कि कौन से problems ऐसे हैं जो आप लोग खुद ठीक कर सकते हो इसके बडर बज़ा होती है आपका immune system चीक लोगों का ये जिन बचियों का immune system कमजोर होता है उनमें ये infection बहुत बहुत जल्दी से हो जाता है इसके इलावा भी अगर आप लोगं का immune system कमजोर है अगर आप लोग soap, perfume या gel ऐसी यूज़ करते हो तो उस वज़ा से भी bacterial infection हो जाता है होता क्यों है उससे आप की body को जो bacteria protect कर रहे होते हैं वो कम हो जाते हैं इसलिए आप लोग को in perfume, gel या soap का use कम से कम करना है ताकि आप लोग को vaginal infection का मसला ना हो अगर आप लोग को है भी या थाक तो आप लोग को in future ये problem ना हो तो vaginal infection के कुछ symptoms भी होते हैं अगर आप लोग में वो symptoms show हो रहे हैं तो आप लोग को vaginal infection है अगर आप लोग discomfort फील कर रहे हो अपने genital area के around when you urinate तो possibility है कि आप लोग को vaginal infection का problem है इसके लावा भी इसके बहुत सारे symptoms होते हैं तो kindly उन symptoms को दिहान से सुनियेगा उसके बारे में जो भी बताऊँ और उन symptoms में से अगर कोई भी symptom आप लोग में show हो रहा है तो उसको वहीं पे cure करने की कोशिश करना इसको बढ़ने नहीं देना है vaginal infection के कुछ जो symptoms हैं वो है irritation, burning, itchiness आपके urine में से बहुत false smell का आना इसके इलावा एक white discharge थिक white discharge discharge दो टाइप का होता है एक वो discharge है जो कि आपकी body को naturally clean करता है आपके इंडरलाख हीरिया को clean करने के लिए होता है एक discharge हो है जो thick white discharge है ये शो करता है कि आप लोगों को vaginal infection है तो अगर आप लोगों में ये symptoms show हो रहे हैं इचiness है, burning है और जो बाकी symptoms रहने बताया है अगर वो show हो रहे हैं तो आप लोगों को इसके बारे में कोई ना कोई medication लेनी है कोई ना कोई remedy try करनी है कि आप लोग कैसे इसको cure कर सकते हो अगर आप लोग ये जानना चाहते हो कि vaginal infection को कैसे खतम कर सकते है homemade remedies की तुरूथ इसमें मैंने proper video बना दी है उसका link मैंने description box में दे दिया है आप लोगों जाके देख सकते हो वो सारी remedies बहुत जादे effective है आप लोगों must try करना उन remedies के इलावा आप लोगों कुछ precautions को भी देहान में रखना है जैसे के proper hygiene का हया रखना है अंडर like area को dry रखना है गिला नहीं रखना है ज्यादा देर के लिए इसके इलावा cotton underwear कर इस्तमाल कीजिए ऐसी cloth कर इस्तमाल नहीं करना है आईसी material यूज नहीं करना है जिससे heat rash पैदा हो और पानी के इस्तमाल ज्यादा से ज्यादा करना है जैसे कि मैंने पहले बता दिया कि वजानल इंफेक्शन जब होता है तो उसके साथ कहीं नहीं आपकी kidney भी infect हो जाती है तो जब आप proper पानी यूज करोगे तो उससे क्या होगा आपकी kidney भी साफ होगी आपकी urinary tract भी clean होगी I try my best के मैं आप लोगो वजानल इंफेक्शन से related हर चीज बता हूँ इसके causes, symptoms इसको कैसे cure कर सकते हैं इसके precautions लेकिन अगर फिर भी कुछ रह गया हो जो आप पूछना चाहरे हो तो आप मुझे comment section में पूछ सकते हो hopefully आप लोगों को इवीडियो अच्छी लगी होगी आप लोगों को informative होगी आप लोगों के लिए helpful रही होगी अगर आप लोगों कोई वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सबस्क्राइब करना नहीं बूला मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए